अगली खबर का रुख करते हैं। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया डूंगरपुर दौरे के दूसरे दिन समर्पण निधि संग्रहण अभियान का उन्होंने आगाज किया और पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती को सुशासन दिवस के रूप में मनाया। इस दौरान उन्होंने गहलोत सरकार पर जमकर निशाना भी साधा। अभियान का आगाज करते हुए पुनिया ने गहलोत सरकार पर निशाना साधा। किसानों की कर्ज माफी, बेरोजगारी और प्रदेश में बढ़ते अपराधों पर कांग्रेस को घेरा। पुनिया ने कहा कि वे नब्बे के दशक से राजनीति में हैं। इस तरह की नकारा, निकम्मी, भ्रष्ट, अकर्मण्य और अराजक सरकार उन्होंने नहीं देखी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने सत्ता में आने के बाद 10 दिन में संपूर्ण कर्ज माफी की बात कही थी, लेकिन आज भी 60 लाख किसान कर्ज माफी का इंतजार कर रहे हैं। राजस्थान में सबसे ज्यादा सत्ताईस दशमलव तीन फीसदी बेरोजगारी की दर है। समर्पण निधि संग्रहण अभियान के पहले, पहले दिन पर डूंगरपुर से 21 लाख रुपए इकट्ठा किए गए। अभियान के उदयपुर संभाग के प्रभारी मनोज सामर और सहप्रभारी के गुप्ता के नेतृत्व में सबसे पहले दिन 21 लाख की राशि एकत्रित की गई। सह प्रभारी के के गुप्ता ने दो लाख इक्यावन हजार रुपए का चेक दिया। बांसवाड़ा डूंगरपुर सांसद कन कमल कटारा ने एक लाख एक हजार रुपए का चेक, मदन सिंह ने एक लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह का चेक, रमेश बीरपानी ने एक लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपए का चेक, वहीं पूर्व मंत्री सुशील कटारा एक लाख एक हजार, हसमुख पांड्या एक लाख एक हजार, हुसैनी वोरा एक लाख एक हजार, संजय सरैया ने भी एक लाख ग्यारह हजार रुपए इस समर्पण निधि अभियान में दिए हैं। तो इसके साथ बताया जा रहा है कि मार्बल व्यापारी खेम सिंह एक लाख एक हजार और अन्य तमाम व्यापारियों ने भी इस समर्पण निधि संग्रहण अभियान में अपनी अपनी धनराशि भेंट की है। वहीं जिले के मंडावर पुलिस थाना इलाके में एक युवक के साथ हुई मारपीट के मामले ने तूल पकड़ लिया है। युवक की रिपोर्ट दर्ज नहीं करने के आरोप को लेकर महुआ विधायक ओम प्रकाश हुडला शुक्रवार देर रात मंडावर थाने पहुंचे, जहां पीड़ित पक्ष के लोगों के साथ थाना परिसर में धरने पर बैठ गए। अशोक बैरवा के साथ मारपीट की घटना को लेकर विधायक रात करीब 10 बजे पुलिस थाने पहुंचे, जहां पुलिस पर रिपोर्ट दर्ज नहीं करने का आरोप लगाया। आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर विधायक धरने पर बैठ गए। घटना की जानकारी मिलते ही डिप्टी एसपी ब्रजेश कुमार भी थाने पहुंच गए और इस दौरान विधायक ने आरोप लगाते हुए कहा कि पुलिस दलितों की रिपोर्ट दर्ज नहीं कर रही है। उन्होंने थाना प्रभारी पर आरोप लगाया कि वे एक नेता के इशारे पर काम कर रहे हैं, जिनका कॉल आने से थाना प्रभारी ने रिपोर्ट दर्ज नहीं की। थाना प्रभारी ने कहा कि पीड़ित की रिपोर्ट पहले ही दर्ज की जा चुकी है, लेकिन परिवादी जो है वो मेडिकल के लिए तैयार नहीं हुआ है। उन्होंने बताया कि परिवादी का कहना था कि एमएलए साहब आएंगे तभी मेडिकल करवाएंगे। किसी नेता के इशारे पर मामला दर्ज नहीं करने जैसी कोई बात नहीं है, चाहे तो उनकी कॉल डिटेल निकलवा सकते हैं। सीओ और थाना प्रभारी से हुई वार्ता के करीब एक घंटे बाद विधायक ने धरना खत्म किया और पुलिस ने बताया कि अशोक कुमार बैरवा ने यह मामला, नाम के शख्स ने यह मामला दर्ज करवाया था।
और उसने बताया कि वो रास्ते में जा रहा था। इसी दौरान कुछ युवक रास्ते में शराब पी रहे थे, जिन्होंने उसे रुकवाकर पैसे मांगे और पैसे नहीं देने पर उसके साथ जो है वो मारपीट की गई।
लेकिन दलितों के साथ मारपीट होती है और हम उसकी मुकदमा दर्ज समय पर नहीं करते। अब तक पुलिस की गाड़ी जाकर जा, जानी चाहिए थी, क्यों नहीं गई? किसने अपराध किया है, क्या है, क्या नहीं है, लाके उनको बंद करने की आवश्यकता थी। पहली बार आठ साल में यहाँ छत पे बैठा हूँ, पहली बार। मुझे तो जो भी दोषी है आप जांच करो, आराम से जांच करो, मुझे कोई परेशानी नहीं है। जो सच है दूध का दूध और पानी का पानी हो। मैं दलित के लिए आज भी मरता हूँ, कल भी मरूंगा। दलित का पसीना पड़ेगा वहां ओम प्रकाश हुडला का खून पड़ेगा। जब मैं इनके साथ उठता हूँ, बैठता हूँ, खाता हूँ, पीता हूँ, तो इनको न्याय तो दिलाने का मैं सक्षम हूँ ना। ठीक है,
दूसरी तरफ इकतीस हजार पदों पर आयोजित रीट अध्यापक पात्रता परीक्षा में पदों की संख्या पचास हजार करवाने की मांग को लेकर पिछले करीब दो महीने से शहीद स्मारक पर धरना चल रहा है। बेरोजगारों ने आज अपनी मांग सरकार तक पहुंचाने के लिए गांधीवादी तरीके का इस्तेमाल किया। धरने पर बैठे तीन अभ्यर्थियों द्वारा गांधी जी का वेश धारण कर पदों की संख्या बढ़ाने की गुहार लगाई गई। वहीं धरना स्थल पर बड़ी संख्या में प्रदेश भर से बेरोजगार भी जुटे। गौरतलब है कि 26 सितंबर को आयोजित रीट अध्यापक पात्रता परीक्षा में पदों की संख्या इकतीस हजार से बढ़ाकर पचास हजार करने की मांग लगातार तेज होने लगी है। मांग को लेकर पिछले करीब दो महीनों से शहीद स्मारक पर अनिश्चितकालीन धरना चल रहा है। अपनी मांग को लेकर जहां पिछले तीन दिनों से तीन अभ्यर्थी आमरण अनशन पर बैठे हैं, वहीं आज तीन अभ्यर्थियों ने गांधी जी का वेश धारण कर सरकार के सामने गुहार लगाई। धरना स्थल पर आज प्रदेश भर से बड़ी संख्या में बेरोजगार भी जुटे। इसके साथ ही बेरोजगार द्वारा अब अपनी मांग को लेकर चल रहे आंदोलन को और तेज करने की चेतावनी भी दी गई है। धरने पर बैठे बेरोजगारों का कहना है कि दो महीनों से पदों की संख्या बढ़ाने की मांग को लेकर आंदोलन चल रहा है, लेकिन अभी तक भी आ, सरकार की ओर से कोई सकारात्मक रुख अपनाते दिखाई नहीं दे रहा है। आ, जब तक पदों की संख्या नहीं बढ़ाई जाएगी तब तक आंदोलन इसी प्रकार चलता रहेगा। अगली खबर का रुख करते हैं। क्रिसमस के मौके पर शनिवार को शहर के चर्चों में प्रार्थना सभाओं का आयोजन किया गया। क्रिसमस की खुशियां चर्च और मसीह परिवारों में ही नहीं बल्कि बाजारों में भी देखी गई। शहर में शुक्रवार रात सायंकालीन और रात्रिकालीन सभाओं के आयोजन के बाद शनिवार को सुबह चर्चों में प्रार्थना सभाओं का आयोजन किया गया। सुबह मसीह समाज के लोग परिवार सहित चर्चों में पहुंचे और खुशहाली और सद्भावना के साथ साथ कोरोना मुक्त के लिए भी प्रार्थना की। संत इस एंसलम स्थित Immaculate Conception Church of Robson memorial church husband memorial प्रार्थना सहित शहर के अन्य चर्चों में प्रार्थना सभाओं का आयोजन किया गया। इस मौके पर मसीह समाज के लोगों की ओर से जरूरतमंद परिवारों की मदद भी की गई। मसीह समाज के लोग एक दूसरे को क्रिसमस की बधाइयां देने के लिए उनके घर पहुंचे और देश में भाईचारा बना रहने के साथ ही कोविड 19 महामारी से छुटकारा मिले, इसे लेकर प्रार्थना की गई।